Everyone exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम इस वीडियो में बात करेंगे Allahabad University non teaching post 2024 और ग्रुप सी के जो पोस्ट है उसमें कई पद आए हुए थे, जिसमें से semi professional assistant की के ही पद आए हैं और इसकी जो सीट है टोटल सात है, सेवन सीट है इसके लिए। और आप सभी लोगों ने इसके लिए कई बारी पूछा है exam pattern syllabus क्या हो सकता है। जैसा मैंने आपको पहले भी बताया है कि आपके नोटिफिकेशन में कहीं पर भी ग्रुप सी के हर एक पोस्ट के लिए syllabus मेंशन नहीं किया गया है। एमटीएस पोस्ट के लिए syllabus केवल मेंशन किया गया है और अगर आपने ग्रुप बी के पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो ग्रुप बी के लिए डिटेल syllabus दिया गया है। आपको चैनल पर भी सेंड कर दिया गया था टेलीग्राम पर और ऑफिशियल वेबसाइट पर भी वो चीज़ें दी गई हैं आपके विज्ञापन में। फिर भी हम इसमें बात करेंगे कि आपके जो ग्रुप सी में है, आपका ये जो semi professional assistant की पद है, ये ग्रुप सी के अंतर्गत आता है। तो जब सी के किसी भी पोस्ट का syllabus नहीं दिया है तो इसका भी नहीं दिया है, लेकिन जो प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम कंडक्ट हुए थे, जो उनके syllabus रखे गए थे, उसी के पैटर्न पर आपको पढ़ना है। मैंने ये चीज़ आपको पहले भी बताई थी कि आपका जो exam pattern है या स्किल टेस्ट है, दोनों ही होगा या तो सिर्फ रिटन टेस्ट होगा, इसके बारे में अलग से नोटिस जारी होगी, तभी ये चीज़ कंफर्म होगी कि पहले आपका रिटन टेस्ट होगा या नहीं। हो सकता है ऐसा ना हो तो डायरेक्ट स्किल टेस्ट होगा, फिर उसके बाद आपके जो है ज्वाइनिंग हो सकती है या तो फिर इंटरव्यू नहीं है, क्योंकि ग्रुप सी ग्रुप बी में किसी भी पद के लिए इंटरव्यू होना नहीं है। तो रिटन एग्ज़ाम के लिए आपको पढ़ना क्या है, exam pattern क्या होगा। देखिए, अगर इसका exam pattern होता है तो आपको हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे एमसीक्यू, जैसे कि ग्रुप बी में भी है और ग्रुप सी के जिन पद के लिए आया है विज्ञापन में syllabus उसी के अकॉर्डिंग। तो आपको कॉमन syllabus पढ़ते रहना है। चैनल के माध्यम से भी आपको वीडियो दी जाती है, अगर आप उसको पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, उसके टेलीग्राम पर आपको पीडीएफ भी मिलते रहते हैं। आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है कंप्यूटर लिटरेसी पे। कंप्यूटर लिटरेसी में कॉमन जो भी कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं प्रीवियस ईयर में, किसी भी एग्ज़ाम में आते हैं, उस पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि जो स्किल टेस्ट होंगे, स्किल टेस्ट में भी आपके वहीं से प्रश्न बनते हैं। क्योंकि मैंने जैसे पहले भी आपको बताया कि आपका जो स्किल टेस्ट होगा सिर्फ टाइपिंग नहीं होती है उसमें, कि सिर्फ आपको टाइपिंग ऑनलाइन करनी होगी, और टाइपिंग के अलावा भी आपको कुछ वर्क दिए जाते हैं। मैंने ऑफिस पैकेज के लिए बताया था आपको कि आपको power point, M S Word, Excel, Access, इन सब की चीज़ों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि exam pattern जो स्किल टेस्ट का होता है इनका आपको एक घंटे का टाइम दिया जाता है, उसमें आपको कुछ क्वेश्चन दिए जाते हैं और आपको उसको करना होता है, जैसा कि प्रीवियस ईयर में था। तो आपको अगर तैयारी स्टार्ट करनी है तो इतना चीज़ आप शुरू कर दीजिए खुद से। और syllabus की रही बात, तो syllabus में जो आपने इसमें ग्रेजुएशन की डिग्री लगाई हुई है, आप लोगों में मांगा गया था कि लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस से हैं जो लोग ग्रेजुएशन किए हैं और फिफ्टी परसेंट मार्क्स है, उन्होंने ही अप्लाई किया होगा। तो जो आपने वहाँ पढ़ा है वो भी आपका आएगा और जनरल क्वेश्चन भी आएंगे, जैसे कि आपका आने वाला है हिंदी से आपके आएंगे रिटन एग्ज़ाम में पंद्रह क्वेश्चन, इंग्लिश से बात करें तो पंद्रह क्वेश्चन आएंगे आपके, और बाकी हंड्रेड क्वेश्चन का रहेगा आपका syllabus टोटल। बाकी जो बचेंगे सेवेंटी, इसमें ही आपके आपके जो है स्पेशल भी कुछ प्रश्न दिए जाएंगे, जैसे कि लाइब्रेरी साइंस से रिलेटेड आएंगे। और जीके में आपको हिंदी, आपको हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटी, कंप्यूटर, ये सभी चीज़ें जो है आपको पढ़ लेनी है। आइए हम नोटिफिकेशन को दिखाते हैं आपको स्क्रीन पे, वो मैंने सेंड भी किया था। वहाँ पर देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि आपको फॉलो करनी थी। आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे जितना भी आपके ग्रुप सी में पोस्ट, पोस्ट आए हैं लगभग ट्वेंटी से ज़्यादा ही होंगे। ये ट्वेंटी नंबर पे यहाँ पे मेंशन है semi professional assistant. यहाँ पर ये आपके एज क्राइटेरिया दिया है कि थर्टी फाइव एज से जो है ज़्यादा नहीं होना चाहिए जनरल कैंडिडेट के लिए। बाकी इसमें ये भी लिखा हुआ है कि जो भी आपकी S C, S T, O B C और फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट होंगे, आप सभी लोगों को जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो भी छूट मिलती है उस हिसाब से मिलेगा। यहाँ पे मेंशन है, इसको खुद से पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पे आपके जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन दिया हुआ था, जैसा मैंने बताया कि आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस से, और या तो उसके इक्विवेलेंट कोई डिग्री है तो भी आप माने थे। उसके बाद बात करें, देखिए इसमें आपको जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन तो इतनी है ही है, लेकिन आपको क्या पता होना चाहिए कि knowledge of computer application in library and regional and foreign language. तो आपको जो फॉरेन लैंग्वेज आपने इसमें पढ़ी होगी इन्फॉर्मेशन वाली, उसके लिए, और कंप्यूटर एप्लीकेशन, तो कंप्यूटर एप्लीकेशन में सिर्फ जनरल कंप्यूटर नहीं आएगा, पूरा आपको पढ़ना होगा। उसके लिए ऑफिस से रिलेटेड चीज़ें आपको एक्सेल पे भी शीट दी जाती हैं, करा कराई जाती है, और टाइपिंग भी। तो टाइपिंग आपको किस में करनी होगी, टाइपिंग में स्पीड इसमें कहीं भी मेंशन नहीं है कि आपका कितना स्पीड होना चाहिए, फिर भी इंग्लिश में आप टाइपिंग स्टार्ट करेंगे और थर्टी फाइव एबव लाने की कोशिश करिए, क्योंकि टाइपिंग भी आपसे हो सकता है कराई जाएगी। इसमें कहीं पर भी इन्होंने syllabus में नहीं दिया है कि आपकी टाइपिंग स्पीड कितनी मांगी गई है, बाकी जितना भी और अदर पोस्ट में दिया गया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग सिर्फ इंग्लिश में करिए, हिंदी की इसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो हिंदी में अगर करना चाहेंगे तो कुर्ती देव को ना करके मंगल फॉन्ट इन स्क्रिप्ट में करिए, लेकिन इंग्लिश की टाइपिंग शुरू करना है। और जैसा कि कंप्यूटर के आपको बताए गए हैं क्वेश्चंस, उसके विषय में आपको कंप्यूटर का पार्ट वन कल दिया गया था, अगर ज़रूरत हो तो उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। जितने भी वीडियो मिलते हैं चैनल के माध्यम से आपको playlist में सब कुछ मिल जाता है, तो वहाँ से देखेंगे। उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा कि आपके जो exam pattern रहने वाले हैं, यहाँ पर कहीं पर भी लिखा नहीं है कि यही होना है। तो ग्रुप सी में है अगर आप, तो आपको सिर्फ प्रीवियस ईयर के पैटर्न पर और कॉमन syllabus जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपके काम आ सकते हैं, तो उस चीज़ को पढ़ते रहना है। बाकी चीज़ें आपको दी ही जा रही हैं, अगर आपकी कोई क्वेरी होगी तो आप पूछ सकते हैं। बाकी अपनी पढ़ाई करते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। जय हिंद।